Hi guys, welcome to creating wealth. तो Rane Brake Lining का क्वार्टर टू का रिजल्ट आ चुका है। देखते हैं किस तरीके का रिजल्ट इस स्टॉक का आया है और आगे किस तरीके की संभावनाएं इस स्टॉक के अंदर बन सकती हैं। जिस तरीके से ऑटो एंसिलरी सेक्टर को देखा जा रहा है कि आगे बहुत उम्मीदें हैं उससे, और खासकर जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं उनके जो ऑटो एंसिलरीज के जो पार्ट्स हैं उनको देखेंगे तो आने वाले टाइम में कहीं ना कहीं Rane Brake Lining भी उस तरीके के कुछ काम करती हुई दिखे तो बहुत ज़्यादा बेहतर एक परफॉर्मेंस इसकी बढ़ती हुई दिखेगी। तो यहाँ पे देखते हैं कि रिजल्ट कैसा है। हालांकि कमेंट्री मैनेजमेंट की तरफ से जिस तरीके की इनकी आती है वो एक तरफा सी कमेंट्री रहती है और एक तरीके की ही कमेंट्री रहती है, उसमें कोई ज़्यादा खास चेंजेस होते नहीं है। लेकिन रिजल्ट जो ऑब्जर्व हो रहा है इस बार का रिजल्ट थोड़ा ठीक ठाक सा आता हुआ दिख रहा है, दोबारा से कहीं ना कहीं बाउंस बैक जिसको कहेंगे आता हुआ दिख रहा है। तो उसके बारे में मैं थोड़ा सा बात करना चाहूँगा Rane Brake Lining. तो आप देखेंगे यहाँ पे जो इस बार इनकी जो टोटल इनकम है उसमें कहीं ना कहीं एक इंक्रीज होता हुआ दिख रही है। टोटल इनकम 158 करोड़ के आसपास की टोटल इनकम आई है, और जबकि प्रीवियस क्वार्टर में 153 करोड़ के आसपास की थी। प्रीवियस ईयर में देखेंगे तो 144 करोड़ के आसपास की थी। और यहाँ पे अगर बात कर लें कि हाफ ईयरली जो परफॉर्मेंस है उसके हिसाब से हालांकि थोड़ा बहुत परफॉर्मेंस वहाँ से भी बढ़ी है, जहाँ पे आप देखेंगे तो 286 करोड़ के आसपास की थी और अब यहाँ पे आप देखेंगे तो 311 करोड़ के आसपास की है। और ईयरली की बात कर लें और यहाँ पे अगर बात कर लें कि इनकी जो इनकम है और जिस तरीके से जो इंक्रीज हुई है फिलहाल के लिए, और यहाँ से कहीं ना कहीं जो पोजीशन है और यहाँ से कहीं ना कहीं बात कर लें कि ये कंपनी किस तरीके से और किस पोजीशन पे आने वाले टाइम में जो है जाती हुई दिखेगी, उसके बारे में मैं थोड़ा बात करना चाहूँगा कि यहाँ पे आप देखेंगे तो जो ईयरली था इनकम इनकी प्रीवियस ईयर में 607 करोड़ के आसपास की थी और यहाँ पे है करीब आपके 311 करोड़ के आसपास की। हालांकि मार्केट इस चीज को तो देख रही है कि जितनी इनकम इनकी छह महीने में है 311 करोड़ के आसपास, और पिछले एक साल के अंदर इनकम जो थी वो थी 600 करोड़ के आसपास। तो लगभग लगभग अगर आप देखेंगे तो थोड़ी बहुत इनकम जो कि पिछले छह महीने पिछले साल छह महीने के अंदर दो सौ छियासी करोड़ के आसपास की इनकम और यहाँ पे 311 करोड़ के आसपास की इनकम, तो यहाँ पे इनकम में थोड़ा इजाफा तो हो रहा है, लेकिन जो प्रॉफिटेबिलिटी है, प्रॉफिटेबिलिटी कहीं ना कहीं आप देखेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर लेवल पे आप देखें, चाहे ईयर ऑन ईयर देख लें चाहे क्वार्टरली लेवल देख लें, तो वो अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर इंपैक्ट देखेंगे तो बहुत ही शानदार आता हुआ दिख रहा है। प्रॉफिट जो बढ़ा है इस कंपनी का, और यहाँ से मुझे लग रहा है कि और धीरे-धीरे करके ये कंपनी जो है और ग्रोथ कर सकती है, ग्रोथ इसके अंदर और जो है आ सकती है। लेकिन पोजीशन यही है कि पोजीशन यहाँ पे बनानी चाहिए या नहीं, उसके बारे में मैं आगे जो है बात करूंगा आपसे।
तो मैं बताऊंगा। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो नौ साढ़े नौ करोड़ के आसपास की इस समय प्रॉफिट आता हुआ दिखा है। पिछले क्वार्टर में पांच करोड़ के आसपास था, उससे पहले साढ़े छह करोड़ के आसपास का। तो जो प्रॉफिट है वो इंक्रीज हुआ है और शार्प इंक्रीज हुआ है, मतलब कह सकते हैं, मैं कह सकता हूं कि बाउंस बैक है उसके अंदर। तो आप देखेंगे सिक्स मंथ के हिसाब से भी <clears throat> साढ़े बारह सवा बारह करोड़ के आसपास से करीब पंद्रह करोड़ के आसपास जाता जाता हुआ दिखा है। तो यहाँ पे इतना तो है कि इनकम और प्रॉफिटेबिलिटी कहीं ना कहीं अप्रोच करती हुई दिखेगी कि प्रीवियस ईयर की जो इनकम और प्रॉफिट, जो इनकम थी और जो प्रॉफिटेबिलिटी थी उसको इस बार कहीं ना कहीं आने वाले दो क्वार्टर्स के अंदर और, और वहां से कहीं ना कहीं एक अपसाइड में जाती हुई दिखे, उसको जो है कहीं ना कहीं क्रॉस करती हुई दिखे। तो इतना कहीं ना कहीं फिलहाल जो पोजीशन बन रही है उसके हिसाब से पता लग रहा है। अब यहाँ पे बात कर लें कि पोजीशन जो है इनकी बिजनेस स्प्लिट के हिसाब से आप देखेंगे तो इंडिया आफ्टर मार्केट देख लें या <clears throat> आप देख लें कि जो टोटल रेवेन्यू है, जो सारी चीजें मैंने आपको वहां पे बताई कि किस तरीके से इनकम में इंक्रीमेंट है, आई वाई ऑन वाई ईयर भी आप देख सकते हैं, चाहे हाफ ईयरली भी अगर आप देखेंगे, हर जगह पे आपको बढ़त देखने को मिलेगी। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा बात करूंगा कि इस कंपनी की जो चार्ट पैटर्न है, इस स्टॉक का जो चार्ट पैटर्न है वो किस तरीके से काम कर रहा है। तो यहाँ पे अगर मैं चार्ट पैटर्न की बात करूं तो आप देखेंगे ये स्टॉक काफी समय से एक लेटा हुआ स्टॉक, आप कह सकते हैं कि ये लेटा हुआ स्टॉक था। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरीके से इसने जो है कुछ परफॉर्म नहीं किया यहाँ पे कहीं ना कहीं, लेकिन इस दायरे में इसके अंदर बहुत अच्छी परफॉर्मेंस आई। और उसके बाद में आप देखेंगे तो 2017-18 के बीच में इसने एक अच्छी खासी डाउनफॉल भी दिखाई है। लेकिन क्या यहाँ से दोबारा से फिर वही जो है बाउंस बैक के चांसेस इसके अंदर बन रहे हैं? क्या वो पोजीशन दोबारा से कहीं ना कहीं स्टेबल होती हुई दिख रही है? फिलहाल की जो पोजीशन है दो तरीके से कहीं ना कहीं मुझे स्ट्रांग लग रही है। एक तो मार्केट में जो स्कोप है ऑटो एंसिलरी सेक्टर को लेके, जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लेके या न्यू पार्ट्स को लेके। दूसरी बात मेरे को लग रहा है कि जिस तरीके से एक कंजप्शन जो बढ़ रहा है उसको कहीं ना कहीं डिमांड माइंड में रखें तो उसको देखते हुए तो कहीं ना कहीं Rane Brake Lining भी आने वाले टाइम में इन अपॉर्चुनिटीज को भुनाने की पूरी कोशिश करेगी। और क्योंकि क्वालिटी स्टॉक है, क्वालिटी कंपनी है, प्रोडक्ट्स में भी इनके में क्वालिटी है, उन सब चीज़ों को देखा जाए तो कहीं ना कहीं ये अच्छा परफॉर्म आने वाले टाइम में कर सकते हैं। उस बिलीव के थ्रू अगर आप जाते हैं तो ये स्टॉक जो है लेने लायक है। फिलहाल की जो पोजीशन है, फिलहाल जिस तरीके से इनके जो रिजल्ट आ रहे हैं उसको देख के इतना तो पता लगाया जा सकता है कि हाँ आने वाले टाइम में ये स्टॉक एक बाउंस बैक के लिए रेडी तो हो रहा है, बाउंस बैक इसके अंदर आएगा ही आएगा जिस तरीके से ये पोजीशन इसकी बन रही है। अभी मार्केट का माहौल यहाँ पे देखें तो आप देख सकते हैं इसका जो हाई है, जो सुपर हाई है इसका, आप देखेंगे तो करीब करीब साढ़े बारह सौ रुपये, तेरह सौ रुपये के आसपास का हाई है इसका। तो आप देखेंगे यहाँ पे मैं आपके सामने रखता हूँ, इसका जो हाई है आप देख सकते हैं करीब लो और साढ़े चौदह सौ रुपये के आसपास का हाई है इसका। और वहां पे आप देखेंगे अभी स्टॉक आठ सौ अड़तीस रुपये के आसपास है। हालांकि जिस तरीके से जो रिजल्ट हैं, तो मैं अभी जैसे आपको बता रहा था कि अभी जो रिजल्ट आए हैं तो पिछले क्वार्टर के जो रिजल्ट, पिछले साल के जो रिजल्ट हैं उसके साल को अभी थोड़ा सा ये जो है क्रॉस करता हुआ दिखेगा स्टॉक। मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं एक मूवमेंट अच्छी करने लग जाएगा अगर होपफुली नेक्स्ट वाला क्वार्टर प्रीवियस दो क्वार्टर्स के अराउंड कहीं ना कहीं एक इसका प्रॉफिट आता हुआ दिखता है और कहीं ना कहीं एक इनकम इंक्रीज होती हुई दिखती है। मतलब मैं कहूँगा अगर डुअल डिजिट के अंदर अगर आने वाला क्वार्टर प्रॉफिट में रहता है तो मुझे लगता है कि इसके अंदर ज़्यादा तेज चाल आएगी और यही चाल इसको फिर फोर डिजिट के अंदर ले जाती हुई दिख सकती है। तो मेरे हिसाब से बैट लगाने वाला स्टॉक है, आप भी जरूर जो है इस पर रिसर्च कर सकते हैं, एक बार देख सकते हैं और बहुत ही क्वालिटी स्टॉक लग रहा है। और जो प्राइसिंग की अगर बात करूं तो यहाँ पे प्राइसिंग भी इसकी एक अच्छी खासी डिसेंट प्राइसिंग लग रही है, लेने लायक है। फोर डिजिट के बाद में थोड़ा सा सोचना पड़ेगा कि हाँ भाई लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, लेकिन फिलहाल ये बहुत ही बढ़िया है, लेना चाहिए, ले सकते हैं। आप भी अपना रिसर्च जरूर करें और अगर आपको कोई भी क्वेरी है इस स्टॉक से रिलेटेड आप पूछ सकते हैं। फिलहाल की जो पोजीशन है आप देख सकते हैं स्ट्रॉन्ग पोजीशन बनती हुई दिख रही है। इस मंथ में भी आप देखेंगे तो हायर एंड के आसपास जो स्टॉक इस समय पे काम करता हुआ दिख रहा है। तो उन सब चीज़ों को नज़र में रखते हुए quality, strong, bounce back, business revival, हर थीम के अकॉर्डिंगली जो है स्टॉक काम करता हुआ दिख रहा है। Thank you for watching this video. Video अच्छी लगे तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you.